हेलो एवरीवन, आज आप लोग देख रहे हैं कि मेरे सामने कुछ यहाँ पे डाइस हैं, ठीक है। तो आज हम डाइस रीडिंग करने वाले हैं। आज की रीडिंग कुछ अलग सी रहने वाली है, यानी कि हम इसके थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके जो पार्टनर है UNKE DIL MEIN aapke liye kya chal raha hai, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है और काफ़ी छोटी सी रीडिंग होगी, ज़्यादा लंबी रीडिंग ये नहीं करेंगे, ठीक है। तो दिल में क्या चल रहा है और, और क्या कुछ कार्ड्स निकलेंगे, इनके दिल की गहराई यानी कि ट्रू इंटेंशन हम देखने की कोशिश करेंगे इस डाइस से, ठीक है। तो ये डाइस मिक्स होंगे और ये ऐसे ही जो है मैं देखने वाली हूँ, ठीक है। तो देखिए जो भी इस रीडिंग में निकल के आएगा, ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, आप लोग जानते हैं, और कलेक्टिव रीडिंग है, ठीक है। और जो लोग भी मुझसे पर्सनल टारो कार्ड रीडिंग, कुंडली रीडिंग या कोई रेमेडी, कोई रिचुअल लेना चाहते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या निकल के आता है आज की हमारी इस रीडिंग में। ओके, क्या निकल के आता है? ओके, चलिए इतने डाइस निकल गए, मेरे पास इतने ही बचे हैं तो इनको हम रख देते हैं, देखते हैं कि क्या निकल के आता है, ठीक है। सो मेरे पास आया है ये, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग को शायद समझ में ना आए बट मैं आप लोग को रीड करके बताऊंगी कि क्या क्या आया है। ओके, वाओ, ओके, एंड मेरे पास वाओ काफ़ी बेहतरीन आया है डाइस रीडिंग। चलिए, हो सकता है कि ये रीडिंग आपको समझने में थोड़ा सा टाइम लगे बट फोकस कीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए आपके जो पार्टनर है ना, काफ़ी मिस्टीरियस स्वभाव के हैं। जैसा कि मैं देख पा रही हूँ, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा अपनी फीलिंग्स को हाइड करने वाले पर्सन हैं, काफ़ी ज़्यादा हाइड करते हैं। इनके दिल में, दिमाग में क्या चलता है आपको पता नहीं चलता है। साथ ही साथ ये कहीं ना कहीं अपने चेहरे पे मास्क लगाए फिरते हैं। मैं देख पा रही हूँ यहाँ पे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी ज़्यादा अपनी फीलिंग्स को या इनके चेहरे से आप पकड़ नहीं सकते हो कि इनके दिल में क्या चल रहा है, इनका, इनकी फीलिंग्स क्या हैं या इनका रिएक्शन क्या होगा किस चीज़ को क्या लेकर के, ठीक है। क्योंकि मुझे दिख रहा है ना कि आपके पार्टनर अंदर ही अंदर अपने मन में बातें बहुत छुपाते हैं। साथ ही साथ इनका जो आप रियल फेस जो है ना, आपको लगता है कि शायद आप अभी तक इनका रियल फेस नहीं देख पाए हो, ठीक है। इनका रियल फेस आप अभी तक नहीं देख पाए हो। इस पर्सन के दिल में क्या चलता है या वो क्या चाहता है, उसके दिमाग में क्या चलता है, आपको कुछ भी नहीं पता है। आपको लगता है कि ये पर्सन काफ़ी मिस्टीरियस स्वभाव का है।
कभी कुछ फेस दिखाता है, कभी कुछ फेस दिखाता है, जिसकी वजह से आपको भी कंफ्यूजन हो जाता है। ये पर्सन के दिल दिमाग में क्या चल रहा है, ये पर्सन अपनी सच्चाई को अभी भी छुपाना चाहते हैं। ये पर्सन कुछ झूठ बोलते हुए दिखाई दे रहा है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि सच को सिर्फ ये देख सकते हैं, आप नहीं देख सकते हो। ये पर्सन के दिल में चल रहा है कि अपनी सच्चाई आपके सामने कभी लानी नहीं है, ठीक है, यानी कि पूरा पूरा सच जो है ना इनको बोलना नहीं है, आपसे बताना नहीं है। आपकी एनर्जी काफ़ी अच्छी है, ठीक है, आपसे ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा एक तरीके का मैं देखूँ तो अच्छी सी वाइब है, ठीक है। एक होता ना जैसे कि आपके तरफ अट्रैक्शन पावर भी काफ़ी ज़्यादा है, है ना। जैसे आ, मेरे पास वर्ड्स नहीं मिल रहे हैं आपकी तारीफ़ में, ऐसा मुझे ऐसा फील हो रहा है ना कि आप काफ़ी अट्रैक्टिव हो, आप अपने पार्टनर को इतना अट्रैक्ट करते हो ना कि ये पर्सन जैसे होता है ना कि खिंचाव सा हो जाता है, चलो आओ चले आओ चले आओ, तो वो वाला एहसास मुझे दिख रहा है। आपके पार्टनर के अंदर मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन के अंदर ना आपको लेकर के काफ़ी एक कहते हैं ना कि हाई वोल्टेज है ना, हाई वोल्टेज, तो वही है कि आप हाई वोल्टेज भी हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है कहीं ना कहीं आपको अपने दिल की बातें इसलिए भी नहीं बताना चाहते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं इनको लगता है कि अपने दिल की बातें मुझे क्या बतानी है, अपने दिल की बातें मुझे कौन से शेयर करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ मिस्टीरियस ज़रूर है, बट मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर देखिए आपसे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर भी होते हैं, काफ़ी ज़्यादा, है ना। ये पर्सन के अंदर मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन आपको लेकर के, अपनी फीलिंग्स को लेकर के, अपने इमोशंस को लेकर के कहीं ना कहीं काफ़ी पॉजिटिव तो फील करते ही करते हैं, लेकिन साथ ही साथ मुझे ऐसा भी फील हो रहा है जैसे कि आपके पार्टनर आपके लिए एक कह सकते हैं ना कि आपके लिए एक मैनिफेस्टेशन वाली टेक्निक को यूज़ करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे जो है ना मैजिशियन की एनर्जी दिखाई दे रही है, मैजिशियन, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना आपको एज अ पर्सन काफ़ी पॉजिटिव देखते हैं, काफ़ी पॉजिटिव भी होते हैं आपके लिए, और कहीं ना कहीं मैं देखूँ तो यस, आपके पार्टनर को आपसे बहुत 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 प्यार है, बहुत ज़्यादा प्यार है, ठीक है। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर के अंदर एक जो कह सकते हैं ना कि किसी भी चीज़ को सही करने का है ना, इनके अंदर है वो जज्बा, ठीक है, वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है कि जज्बा है इनके अंदर, ठीक है। और मुझे ये भी दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है काफ़ी चालाक किस्म के इंसान हैं, काफ़ी पॉजिटिव थिंकिंग वाले हैं। और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आप इनके मन की बातें अगर जानने की कोशिश भी करोगे ना किसी बहाने, बहुत मुश्किल है आपके लिए, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मैं देख पा रही हूँ कि नहीं, ये तो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है, ये पॉसिबल है ही नहीं कि आप इनके दिल की बातें जान जाओ, इनके दिल की बातें पहचान जाओ, इनसे एक जो कहते हैं ना कि जो कनेक्शन है उसको आप जान पाओ। नहीं, ये आपके बस की बात नहीं है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये आपके बस की बात नहीं है, ठीक है। और आप यही सोच रहे हो, आप यही फील करते हो कि मैं इसे इतना ज़्यादा बरगलाने की कोशिश करती हूँ या इसके साथ चालाकी करने की कोशिश करती हूँ, किसी भी तरीके से तोड़ मरोड़ के बातें पूछने की कोशिश करती हूँ, लेकिन वो बातें निकल के क्यों नहीं आती हैं। कहीं ना कहीं देखो, आप भी चालाकी ज़रूर करते हो, लेकिन आप अपने पार्टनर से थोड़ा सा कम दिमाग वाले पर्सन हो, ठीक है, मतलब कि कम चालाक हो, क्योंकि ये इस पर्सन का एक मिस्टीरियस स्वभाव आपको दिखता है और आप इनकी सच्चाई को जानना चाहते हो, चाहे जैसे जानना है आपको जानना चाहते हो, लेकिन वही है कि नहीं हो पा रहा है। मुझे ना ये पर्सन बहुत धीरे धीरे गति से जो है ना आपके तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आ, कुछ ऐसा है जो कि इमोशनल है ये पर्सन, ठीक है, अपने इमोशनल साइड को भी हाइड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इमोशनल साइड को जो है ना मुझे नज़र आ रहा है कि ये पर्सन के दिल में तो है कि अपना साइड दिखाना है, लेकिन इमोशनल साइड नहीं दिखाना है। कहीं ना कहीं ये पर्सन अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को ना हाइड रखना चाहते हैं एकदम से। मुझे तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को हाइड रखना चाहते हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा एक तरीके का जो कहते हैं ना कि तुम कुछ भी कर लो मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा, कुछ ऐसी वाली एनर्जी है, ठीक है। ऐसा दिखता है जैसे कि कभी रूड तो कभी बहुत प्यार आपके पार्टनर आपको दिखाते हैं, जिसमें आप कंफ्यूजन में हो जाते हो कि अरे यार ये क्या कह रहा है, आखिर तुम चाहते क्या हो, है ना, आप नहीं समझ पाते हो। वही है मैसेज कॉल, अगर आप लोग नो कांटेक्ट में हो तो आपके पार्टनर का मैसेज, आपके पार्टनर का कॉल आ सकता है, क्योंकि इस पर्सन को आपसे बातें करनी है, इस पर्सन को आपके साथ रिलेशनशिप को रखना है, इस पर्सन को आपके साथ रिलेशनशिप में अपने आप को रखने में काफ़ी इंटरेस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि यस मिस्टीरियस तो है ये पर्सन, लेकिन कहीं ना कहीं आपसे एक कहते हैं ना कि जो प्यार वाला फीलिंग है वो है, ठीक है, वो रियल है प्यार, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है ना आपको हमेशा मिस करते रहते हैं और आपको मैसेजेस वगैरह भी जो है ना ये पर्सन देना चाहते हैं। मुझे तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन आपको मैसेज करना चाहते हैं अगर नो कांटेक्ट में हो तो, ठीक है। सो ये ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है। तो छोटी सी रीडिंग करने का मेरा बस मन था और छोटी सी रीडिंग मैंने करी और I hope आप लोग को ये डाइस रीडिंग पसंद आई होगी। अगर डाइस रीडिंग पसंद आती है तो मैं और भी वीडियोज़ डाला करूँगी, जिससे आप लोग और भी इसका जो है इससे और जान पाओ कि और ये डाइस जो है आपके बारे में क्या बता रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म। छोटी सी रीडिंग आपको कैसी लगी ज़रूर बताना, कैसे लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।